तो बस दोस्तों, अब कुछ ही दिनों की बात है यहाँ पर और उसके बाद क्लब फुटबॉल की वापसी हो जाएगी। लेकिन उससे पहले यूरोस के जो सेमीज हैं और फाइनल्स हैं और COPA AMERICA के जो सेमीज हैं और फाइनल हैं, उनका PREDICTION भी तो देना है यार। अब देखो, जो मेरी COPA AMERICA की PREDICTION थी उसमें से आप ये मान के चलो कि 80% वो PREDICTION सही होती दिख रही है, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है, पॉसिबिलिटी है कि अर्जेंटीना वर्सेस उरुग्वे का फाइनल होने वाला है। लेकिन यहाँ पर डेफिनेटली मेरा जो PREDICTION था आपके यूरोस का, वो बहुत हद तक गलत हो गया, क्योंकि मैंने प्रेडिक्ट किया था कि फ्रांस और जर्मनी के बीच में होगा फाइनल, लेकिन ऐसी चीज़ें होती दिख नहीं रही, क्योंकि यहाँ पर अब जर्मनी तो हो चुकी है बाहर और फ्रांस का भी जो अभी पड़ना है वो स्पेन के सामने, अगर मैं ऑन पेपर देखूँगा भारी रहेगा, लेकिन अगर मैं परफॉर्मेंस के बेसिस पे देखूँगा Spain are far ahead of France. तो आज की इस video में हम प्रेडिक्ट करने वाले कि कौन खेलेगा इस बार यूरो का फाइनल और कौन सी दो टीमें पहुंचेंगी आपके COPA AMERICA के फाइनल में। तो चलो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम शुरू कर लेते हैं अपना काम। टूर्नामेंट के शुरू में यहाँ पर सबने प्रेडिक्ट किया कि भैया पोर्चुगल का स्क्वाड इतना बेहतर है, जर्मनी इतनी अच्छी फुटबॉल खेल रही है, फ्रांस के पास इतनी बेहतरीन टीम है कि दो टीम उतार दे दोनों टीमें फाइनल खेल सकती हैं। लेकिन किसी ने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि भाई स्पेन की यंग गन्स की टीम, जहाँ पर अटैक में आप देखोगे आपके पास निको विलियम्स और लामिन यामाल हैं, ये आपकी जर्मनी को और बाकी टीमों को नाको चने चबवा देंगे। लेकिन हुआ यही है भाई, वो कहते हैं ना कि किस्मत भी उसका साथ देती है जो कि खुद का साथ देना चाहता है। और यहाँ पर स्पेन ने जिस तरीके से जर्मनी के अगेंस्ट कैरेक्टर दिखाया और मेरिनो ने यहाँ पर इंजरी टाइम में जाकर जो गोल निकाला, उसके बाद जर्मनी को एलिमिनेट किया और खुद की जगह पक्की की यहाँ पर सेमीफाइनल में, वो दिखाता है कि ये स्पेन की टीम वो 2014 के वर्ल्ड कप से लेकर अभी तक जितने भी आपने डिबेकल्स देखे थे, जितने भी आपने हार्ट ब्रेक्स देखे थे, उन सबको ओवरकम कर चुकी है। और कायदे में देखा जाए तो यहाँ पर एक कल्चरल चेंज की ज़रूरत थी। अब देखो इस गेम में आते में डेफिनेटली आप बोलोगे यहाँ पर स्पेन के पास मोमेंटम है, फ्रांस यहाँ पर पोर्चुगल को हरा कर आ रही है, तो फ्रांस ने भी बड़ी टीम के साथ मैच जीता है, लेकिन वो पोर्चुगल की टीम, वो हमारी टीम, आपकी टीम, बड़ी टीम जैसी फुटबॉल खेली नहीं थी। पेनल्टी शूटआउट में मैच निकाल के लेकर आए हैं वो यहाँ से आपके पोर्चुगल के अगेंस्ट। अब देखो एम्बापे ने अभी तक अपने यूरोज में कोई भी ओपन प्ले से गोल स्कोर नहीं किया, और इवन फ्रांस की अगर यहाँ पर बात की जाए तो फ्रांस ने भी अभी तक यहाँ पर ओपन प्ले से कोई गोल स्कोर नहीं किया। लेकिन एक पॉइंट ये भी है यहाँ पर कि फ्रांस ने यहाँ पर ओपन प्ले से कोई गोल कंसीड भी नहीं किया, तो वो एक एडिशनल पॉइंटर ऐड हो जाता है यहाँ पर फ्रांस के, आप बोलोगे अभी अगर हम एनालिसिस में बात करें तो। लेकिन हाँ, यहाँ पर अगर आप स्पेन की बात करोगे, स्पेन ने ओपन प्ले से गोल मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। Fabian Ruiz has been their best player अगर मैं आपके गोल इन टैली की बात करूँ, देन उसके बाद लामिन यामाल ऑब्वियसली एंड आपके निको विलियम्स। लेकिन इस मैच में आते में स्पेन को भी झटका लगा है यहाँ पर, आपके नॉर्मैंड एंड यहाँ पर कार्वाल दोनों सस्पेंडेड हैं फ्रांस के अगेंस्ट होने वाले सेमीफाइनल के लिए, और Pedri due to unfortunate injury इस गेम में ही नहीं इस पूरे टूर्नामेंट से बाहर हो चुके हैं, और यहाँ पर बार्सिलोना का जो प्री सीजन टूर है वो भी मिस करने वाले हैं। अब देखो क्या है ना कि स्पेन के पास यहाँ पर क्वालिटी तो है, लेकिन यहाँ पर अगर आप फ्रांस के कंपैरिजन में देखोगे तो नेम्स ऑन पेपर थोड़े से हल्के लगेंगे आपको, क्योंकि अब आपके पास नवाज़ खेलेगा आपका राइट बैक के तौर पे एंड डेफिनेटली आपके पास सेंटर बैक के तौर पर नाचो है who is very good I am not denying that but वो एक जो मोमेंटम था आपके नॉर्मन के साथ जो आप बना के चले आ रहे थे, यहाँ पर एक सेंटर बैक पेयरिंग बन चुकी थी आपके लपोर्ट और उनकी, वो थोड़ी सी हल्की पड़ेगी। विदाउट पेड्री ऑलमो खेलेंगे यहाँ पर मिडफील्ड में। अब पेड्री आपके लिए बॉल कैरी करते हैं, पेड्री आपके लिए प्रेस रेजिस्टेंट आपकी मिडफील्ड प्रोवाइड करते हैं। Olmo on the other hand अगर आप देखोगे थोड़ा अटैकिंग फ्रंट पर ज़्यादा खेलते हैं, तो वहां पर किस तरीके से अब स्पेन इस चेंज के साथ फ्रांस जैसी टीम के अगेंस्ट ऑपरेट करेगी वो देखना है, क्योंकि देखो फ्रांस क्या है, फ्रांस खेल रहे गलीज फुटबॉल, उनको रिजल्ट लाने से मतलब है। यहाँ पर डेशैम्प को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, उनको कितनी गाली पड़ रही है, उनके पास एम्बापे, कोलुमानी, मार्कस थुरम, जिरू, आपके पास डेम्बेले, किंग्सले कोमन, ग्रीजमान, सारे प्लेयर्स हैं, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर जब गोल स्कोर करने की बात आ रही है, भाई डेशैम्प तो कह रहा है हमें नहीं करना गोल स्कोर, हमें मैच जीतना है, हमें टूर्नामेंट जीतना है, हम चाहे गोल स्कोर करके जीतें चाहे हम पेनल्टी शूटआउट में ले जाके जीतें, अल्टीमेटली जब जीत जाएंगे टूर्नामेंट तब सब यही बात करेंगे कि भाई कैसे फ्रांस ने देखो तीन लगातार टूर्नामेंट जो खेले हैं उसमें यहाँ तक का सफ़र पूरा किया है। अब देखो क्या है कि फ्रांस की टीम खेल रही है ऑन द काउंटर और एम्बापे के इंजरी के चलते यहाँ पर एम्बापे का जो पूरा गेम प्ले है ना वो आपका निकल के नहीं आ रहा, मतलब वो अपनी स्ट्रेंथ पे नहीं खेल पा रहे हैं। Spain on the other hand अगर आप देखोगे बहुत चालाकी से उन्होंने यहाँ पर पिछले गेम को मैनेज किया। अच्छा एक कंफ्यूजन और था कि अल्वारो मोराटा इस गेम के लिए सस्पेंडेड है या नहीं है, तो जो येलो कार्ड दिखाया गया था वो फेबियन रुइस को दिखाया गया था, ना कि अल्वारो मोराटा को। तो Alvaro Morata is not suspended, he will be available for selection and वो स्टार्ट भी करेंगे। अब अगर मैं यहाँ पर अपनी you know prediction की बात करूँ इस दोनों मतलब इस गेम के लिए, तो देखो मेरे लिए बड़ा आसान है यहाँ पर प्रेडिक्ट करना, uh, क्योंकि यहाँ पर पोर्चुगल के अगेंस्ट इन्होंने जिस तरीके से फुटबॉल खेली है, they were preserving their energy. I am expecting high flying football from आपकी फ्रांस इस सेमीफाइनल में, और स्पेन आपको मौके देगी। इवन जर्मनी को बहुत सारे मौके मिले थे। आप देखोगे इनके पास कार्वाहल नहीं है तो इनकी डिफेंस लाइन थोड़ी ऑलरेडी वीक हो चुकी है। Cucurella has been very good but at the same time आप कुकुरिया के सामने यहाँ पर क्वालिटी अटैक आएगा। No disrespect to Germany, but Germany के पास जो अटैक है वो आप बोलोगे थोड़ा सा डिसफंक्शनल लग रहा था, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे चेंजेस कर दिए थे स्टार्टिंग इलेवन में, और जब जर्मनी अपने एक्चुअल प्लेयर्स को लेकर आई थी तो स्पेन थोड़ी ट्रबल में दिख भी रही थी। अब यहाँ पर आपकी फ्रांस जो है वो अपने अगर यूजुअल सेटअप पे उतरेगी तो काफ़ी अच्छा मौका मिल सकता है यहाँ पर फ्रांस को जीतने का। देखो मैं तो चाहता हूँ कि क्वालिटी मैच हो एंड जो भी जीते वो यहाँ पर ट्रॉफी उठाए फाइनल में जाकर, क्योंकि दूसरी साइड से नेदरलैंड्स और इंग्लैंड जो है वो अच्छी फुटबॉल नहीं खेल रही हैं। बट मेरा इस आज के गेम के लिए PREDICTION ये है कि I am predicting France to go into the finals. लेकिन देखो आंद्रे रेबियो ने भड़का दिया है फ्रांस के सेटअप को, उन्होंने बोल दिया कि यहाँ पर लमीन यमाल अभी तक जो किया वो किया है, लेकिन आज के गेम में उनको और ज़्यादा करना पड़ेगा। तो देखते हैं भाई क्या होता है क्या नहीं होता है। बट अगर मैं दूसरे पॉट पे चलूँ आपके नेदरलैंड्स और इंग्लैंड के बारे में, जहाँ नेदरलैंड्स ने यहाँ पर एंटरटेनिंग फुटबॉल खेली है, मैच वो हारे भी हैं लेकिन उन्होंने फिर भी गोल स्कोर किए हैं।
England on the other hand इतनी क्वालिटी होने के बाद, इतने बड़े बड़े नाम होने के बावजूद यहाँ पर गेम जो है वो आपका कन्विंसिंगली नहीं जीती है। आप चाहे ग्रुप स्टेजेस की बात करो, चाहे आप यहाँ पर राउंड ऑफ 16 की बात करो या क्वार्टर फाइनल्स की बात करो, स्पेन ने मैचेस अच्छे नहीं खेले हैं आपके, सॉरी इंग्लैंड ने मैचेस अच्छे नहीं खेले हैं, क्वालिटी फुटबॉल प्रोवाइड नहीं किया है, मोमेंट्स वाली फुटबॉल खेली है यहाँ पर। लास्ट गेम में भी they won their game on penalties, जबकि कायदे में उनको वो गेम कंफर्टेबली जीत लेना चाहिए था, but that was not the case. और कायदे में तो उनको वो मैच जीतना भी नहीं चाहिए था। जिस तरीके से यहाँ पर स्विट्जरलैंड ने फुटबॉल खेली थी, they should have won the game. But वो वही कहते हैं ना कि भाई रिजल्ट जब आ जाता है उसके बाद कोई ये डिस्कस नहीं करता कि यहाँ पर कौन सी टीम ने क्या फुटबॉल खेली है, क्या फुटबॉल नहीं खेली, राइट। तो अब देखना ये है कि आज के गेम में नेदरलैंड्स अपने सेटअप में क्या चेंज करेगी, क्योंकि मेम्फिस डिपाई स्टार्ट तो कर रहे हैं लेकिन वो प्रोवाइड कुछ नहीं कर रहा। अच्छा, Cody Gakpo has been the shining star for Netherlands, क्योंकि कोडी गैक्पो आप देखोगे ऑलरेडी आपके पिछले गेम में भी गोल स्कोर कर चुके हैं और असिस्ट भी दे चुके हैं, तो यहाँ पर उससे पिछले गेम में भी उनका गोल कंट्रीब्यूशन था। हर गेम में यहाँ पर Cody Gakpo if he is not scoring he is assisting, तो वो केस रहा है। England on the other hand, उनका भी यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्लेइंग इलेवन ही सेटल नहीं हो पा रहा। उनको अभी यही नहीं पता उनको कोबी मेनो को स्टार्ट देना है नहीं देना है, उन्हें गैलेगर खिलाना है या कोबी मेनो खिलाना है। उन्हें राइट बैक के तौर पर कायदे में ट्रेंट को खिलाना चाहिए, लेकिन वो ज़बरदस्ती यहाँ पर आपके खिलाए जा रहे हैं आपके वॉकर को। देन आप यहाँ पर देखोगे अप टॉप भी उन्होंने पिछले गेम में यहाँ पर बुकायो साका को राइट विंग बैक खिलाया था। तो ये जो साउथ गेट का सेटअप है, अगर कोई भाई इतनी अच्छी टीम के साथ ऐसी रिग्रेसिव फुटबॉल खिलाएगा तो मुझे नहीं लगता कोई भी इंग्लैंड सपोर्टर इस चीज़ को अप्रिशिएट कर रहा है। अब देखो क्या है कि गोल स्कोर ना हो चलता है, लेकिन इंटेंट होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अभी इंग्लैंड के गेम में ना इंटेंट भी नहीं है। अगर आप देखोगे नेदरलैंड्स के गेम में बहुत सारे फ्लॉज हैं, इवन रोनाल्ड कोमन की टीम बहुत ही इंच परफेक्ट नहीं है, लेकिन रोनाल्ड कोमन की टीम में इंटेंट है और यहाँ पर इंग्लैंड की टीम में वो चीज़ नहीं दिख रही आपको। They were not even trying to attack. Kane का अगर आप पूरा टूर्नामेंट देखोगे, it hasn't been up to the mark. And वो एक चीज़ रही है यहाँ पर कि ये अपने हाई फ्लाइंग प्लेयर्स को भी अच्छे से यूज़ नहीं कर पा रहे। The likes of Bukayo Saka, the likes of Bellingham, the likes of Harry Kane, the likes of Foden. और सबसे बड़ा इनके लिए ड्रॉबैक जो रहा है, ये लेफ्ट विंगर लेके ही नहीं आए, ना ग्रीलिश लेकर आए, ना ये यहाँ पर रैशफोर्ड लेकर आए, ना रहीम स्टर्लिंग लेकर आए, तो वहाँ पर इनको और ज़्यादा बैकफुट पर रहना पड़ रहा है। अब देखो इस गेम में आए तो डेस्परेटली वांट, बिकॉज मेरी टीम तो देखो यार नेदरलैंड्स है, तो मैं तो चाहता ही हूँ कि यहाँ पर नेदरलैंड्स इंग्लैंड को पटक दे और फाइनल में जगह बनाए। अब फाइनल में बनाने के लिए जगह आपको यहाँ पर अपने चांसेस को बरी करना पड़ेगा। नेदरलैंड्स को जितने चांसेस मिले अगर वो उस पर कैपिटलाइज कर जाएंगे, इंग्लैंड को वो ना, नानी याद दिला देंगे। लेकिन बात वही है कि भाई इंग्लैंड की किस्मत भी बड़ी ज़बर रही है, पेनल्टी शूट आउट में वो जीत गए जाके। सोचो स्विट्जरलैंड और यान सोमार जैसा कीपर पेनल्टी प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहा था। तो देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता, बट मेरा PREDICTION है इन दोनों गेम्स के लिए कि यहाँ से फ्रांस जाएगी आगे और यहाँ से नेदरलैंड्स जाएगी आगे। तो समझ के चलो कि भाई स्पेन और इंग्लैंड खेलने वाली है फाइनल, क्योंकि मेरे प्रेडिक्शंस यूरो के मुकाबले में अगर देखूं मैं बहुत माशाल्लाह रहे हैं। ऑल्दो मैंने प्रेडिक्ट किया था कि फ्रांस जीतेगी वहाँ पे पोर्चुगल से और यहाँ पर आपकी नेदरलैंड्स और इंग्लैंड जीतेंगी आपकी यहाँ पर, तो मेरा सिर्फ एक PREDICTION गलत हुआ जर्मनी वाला, बाकी मेरे तीन PREDICTION जो थे अभी आपके क्वार्टर फाइनल्स के वो सही प्रेडिक्ट हुए हैं।
अब बात करते हैं COPA AMERICA की। तो भैया ऐसा है कि मेसी की टीम और यहाँ पर आपके मार्सेलो बिएल्सा की टीम पहुँच चुकी है सेमीफाइनल में, और उरुग्वे जिस तरीके से यहाँ पर ब्राजील के अगेंस्ट जीत कर आई है, they deserve to play the finals. लेकिन उनके सामने जो कोलंबिया की टीम है, हल्के में मत लेना भाई, क्योंकि कोलंबिया की टीम इस वक्त पर बेस्ट फुटबॉल खेल रही है alongside Uruguay in the competition. James Rodriguez यहाँ पर प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट बनने की कगार पे खड़े हुए हैं, पाँच असिस्ट ऑलरेडी दे चुके हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर मैं देखूँ कि आपकी अर्जेंटीना को कनाडा से खेलना है, बहुत लाइट फिक्चर है ये अगर आप देखोगे ऑन पेपर तो, क्योंकि कनाडा की टीम में प्लेयर्स भले ही होंगे लेकिन वो फुटबॉल क्वालिटी नहीं है। और अर्जेंटीना की टीम भाई पिछले तीन साल से जो फुटबॉल खेल रहे हैं since the COPA AMERICA of last edition, वो उनको पता है, उनको बेसिक्स उनके क्लियर है, उनको क्या करना है क्या नहीं करना है। If Messi is not shining, Lautaro will shine. If both of them are not shining, some other player like Julian Alvarez will shine. तो उनके पास ना मल्टीपल मैच विनर्स हैं, राइट। लेकिन ये चीज़ आप कनाडा के बारे में नहीं बोल सकते। तो कनाडा के बारे में आपको खुद पता है यार कि कनाडा ने जैसी फुट वर्ल्ड कप में फुटबॉल खेली थी, everyone was expecting a lot from them but they couldn't do it. यहाँ पर वो यहाँ, यहाँ तक आज जरूर गए सेमीफाइनल में, बट I feel Messi का पिछला गेम थोड़ा डल रहा था, इस गेम में I am expecting Messi to deliver and definitely यहाँ पर अल्वारेज और आपके लॉटारो मार्टिनेज शाइन करते आए हैं पूरे टूर्नामेंट में। लीच और कूटी रोमेरो के डिफेंस के अगेंस्ट मुझे नहीं लगता कि आपकी कनाडा की टीम जो है वो गोल स्कोर कर पाएगी। तो इस तरफ से तो मुझे पक्का लगता है कि अर्जेंटीना ही जाएगी फाइनल में। लेकिन हाँ, ये जो कोलंबिया और उरुग्वे वाला गेम है, अब देखो everything depends on the clinicalness of Uruguay strikers and I am talking about Darwin Nunez. अगर डार्विन न्यूनेस अपने चांसेस बरी कर देंगे, डेफिनेटली यहाँ पर आपकी उरुग्वे ही पहुंचेगी फाइनल में। लेकिन आप कोलंबिया की इस वक्त पर क्वालिटी जो है ना उसको डिनाई नहीं कर सकते, क्योंकि कोलंबिया इस वक्त पर खेल रही है one of the best footballs, not just in the COPA AMERICA but also अगर मैं दोनों कॉम्पिटिशन की बात करूं, यूरोज आपके COPA AMERICA मिला के, तो ये गेम बहुत एंड टू एंड होगा। ये गेम बहुत आप बोलोगे यहाँ पर हाई फ्लाइंग होगा, हाई इंटेंसिटी वोल्टेज फिक्चर होगा ये। बट क्योंकि मैं अपने PREDICTION को बैक कर रहा हूं तो I am expecting Uruguay to play the finals alongside Argentina. अब फाइनल में क्या होगा वो अगली video में डिस्कस करेंगे हम, लेकिन हाँ मेरे तो ये PREDICTION है कि आपकी भाई COPA AMERICA की दो फाइनलिस्ट टीमें होंगी, आपकी अर्जेंटीना एंड आपकी यहाँ पर उरुग्वे। अच्छा, आपके क्या PREDICTION है इन सारे मैचेस को लेकर, वो कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलना। And please do make sure that you are subscribing to one MUFC. अगर नहीं किया अभी तक तो बेल आइकन दबाना मत भूलना, और जितना आप लाइक करोगे ना video को उतना ज़्यादा हमारा चैनल और हमारी video प्रमोट होगी। चलो इसी के साथ मैं आपसे लूंगा अलविदा, मिलता हूं अगली video में। बाय बाय, टेक केयर।